इस वीडियो में हम बायो का ही एक टॉपिक है, जैव विविधता एवं संरक्षण, Biodiversity एंड Conservation related यहाँ पर क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग देख लीजिए, neet 2020 में पूछा गया था ये दोनों क्वेश्चन। तो इस तरीके से एक बार इसको हम लोग कवर कर लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक किया कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ एक बार शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि रॉबर्ट मे के अनुसार विश्व में जाति विविधता लगभग कितनी है? तो इस क्वेश्चन का आंसर करिए। देखिए ऑप्शन है 20 मिलियन, 50 मिलियन, 7 मिलियन, 1.5 मिलियन। तो कौन सा इसका आंसर हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा 7 मिलियन। तो रॉबर्ट मे के अनुसार विश्व में जो जाति में विविधता देखी गई है वो लगभग कितना देखा गया है? 7 मिलियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा क्षेत्र है जिसमें अधिकतम जाति विविधता दर्शाया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा ये भी सी। अमेज़न का जो जंगल है यहाँ पर देखा गया है कि सबसे ज़्यादा इस क्षेत्र में जाति विविधता देखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ बयानवे में रियो दी जेनेरियो में संपन्न हुआ पृथ्वी सम्मेलन क्यों किया गया था? यानी कि ये पूछा जा रहा है कि 1992 में जो रियो दी जेनेरियो में एक सम्मेलन हुआ था, उस सम्मेलन का नाम दिया गया था पृथ्वी सम्मेलन। तो उस, क्यों किया गया था इस सम्मेलन को?
आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जैव विविधता के संरक्षण के लिए और इससे लाभ के लिए धारणीय उपयोग के लिए। ठीक है, तो रियो दी जनेरियो जो है ब्राज़ील में हुआ था, कब होता है? 1992 में। जैव विविधता संरक्षण और इससे लाभ के धारणीय उपयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय अर्थ समिट, जिसको कि पृथ्वी सम्मेलन भी कहते हैं, ये इसमें एक सौ बावन राष्ट्रों ने इस कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी पर हस्ताक्षर किए थे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक जैव विविधता के स्वस्थानीय संरक्षण की विधि नहीं है? क्वेश्चन का आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वानस्पतिक उद्यान। तो वानस्पतिक उद्यान एक जैव विविधता के संरक्षण की विधि ये नहीं है। पवित्र वन है बनाया गया है, वन्य जीव अभ्यारण्य भी बनाया गया है, जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र भी इनके लिए बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादपों और जंतुओं को विलोपन के कगार पर लाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारण है? तो पादपों और जंतुओं को विलोपन के कगार पर लाने के लिए सबसे जो कारण है, महत्वपूर्ण कारण, वो कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए जितने भी पादप होते हैं और जंतु होते हैं, इनको विलोपन के कगार पर लाने के लिए जो आवासीय क्षति होती है तथा विखंडन सबसे इनका महत्वपूर्ण कारण है। अगर इनकी आवाज़ की क्षति होगी तो ये इधर उधर भटकेंगे, इधर उधर भटकेंगे, उनको परेशानी होगी, तो ये इनके विलोपन के कगार पर आएंगे ही। जब मानवीय क्रियाकलापों द्वारा प्राकृतिक आवासों को खंडित किया जाता है तो स्तनधारी पक्षियों उन्हें जिन्हें बड़े आवास की ज़रूरत होती है, इनकी संख्या तेज़ी से घटती है। कृषि, चारागाह के लिए अतिक्रमण, जंगल में आग, इमारती लकड़ी सभी के कारण हजारों जातियों के पेड़ पौधों को काटा जाता है। इन्हीं कारणों से जो वन होते हैं, फॉरेस्ट होते हैं, वो नष्ट हो जाते हैं। अगर जंगल प्रभावित होगी तो जंगल में रहने वाले जो जीव जंतु हैं उनको भी परेशानियां होंगी ही। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, परागकणों का बहुत से वर्षों के लिए द्रव नाइट्रोजन में किस तापमान पर भंडारण किया जाता है? देखिए जो परागकण होते हैं इनको भी भंडारित करके रखा जाता है और इसको सुरक्षित रखने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? द्रव नाइट्रोजन का यूज़ किया जाता है। तो इस द्रव नाइट्रोजन का यूज़ जब इनको सुरक्षित रखने के लिए करते हैं तो किस तापमान पर इसको भंडारण करके रखा जाता है, स्टोरेज करके रखा जाता है, उसको यहाँ पर बताना है।
आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ये हो जाएगा option number A, minus one ninety six degree Celsius पर इनको स्टोरेज करके रखा जाता है। और इस जो विधि होती, प्रोसेस होती है, इस विधि को निम्न तापीय परिरक्षण भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बाह्य स्थानीय संरक्षण में नहीं आता है? यानी कि एक्स सी टू यहाँ पर कंजर्वेशन जो होती है उसमें नहीं आता है। तो मैंने इसके पहले क्वेश्चन में आपको बताया था कि जितने भी पवित्र वन होते हैं, पवित्र वन हो गए, और क्या था देखिए यहाँ पर पवित्र वन हो गए, जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र, वन्य जीव अभ्यारण्य, ये क्या है, इन सीटू है, और ये क्या था, एक्स सी टू था, ठीक है। स्वस्थानीय मतलब इन सीटू, तो इन सीटू था पवित्र वन, जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र और वन्य जीव अभ्यारण्य, और उद्यान का था एक्स सी टू। और अभी हमसे क्या पूछा है कि जो बाह्य स्थानीय संरक्षण में नहीं आते हैं, यानी कि जो एक्स सी टू में नहीं आते हैं, तो हमें क्या बताना है, इन सीटू बताना है। और इन सीटू में कौन सा आएगा, पवित्र उपवन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन संकटमयी प्राणी एवं पौधों के बाह्य स्थानीय संरक्षण से संबंधित है? अब एक्स सी टू से जो संबंधित है उसको बताना है। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए, वन्य प्राणी सफारी पार्क, ठीक, ये किससे है? बाह्य स्थान संरक्षण से है। चलिए नेक्स्ट है, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने सर्वप्रथम क्या वर्णित किया था?
आंसर हो जाएगा option number C, Alexander von Humboldt ने सर्वप्रथम जाति क्षेत्र संबंध को वर्णित किया था। उन्होंने एक अवलोकन किया और अपने अवलोकन में पाया कि एक जो क्षेत्र है इसमें जातीय समृद्धि क्षेत्र बढ़ाने पर बढ़ती है, ठीक है। तो क्या है, क्षेत्र बढ़ाने पर जाति बढ़ती है, किंतु यह एक सीमा तक ही होता है। नेक्स्ट, जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र का वह भाग जो कानूनी रूप से सुरक्षित है और वहाँ मानव की किसी भी गतिविधि की आज्ञा नहीं होती है, वह क्या कहलाता है? यानी कि मानव वहाँ पर नहीं जा सकता, अपने जो भी जीव हैं, एनिमल्स हैं, उनको वहाँ पर चारागाह के लिए नहीं ले जाया जा सकता, वहाँ से लकड़ी नहीं काट सकता, तो ये सब चीज़ें वो नहीं कर सकता है। इस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो ऐसे क्षेत्र को कहते हैं, क्या कहते हैं? क्रोड क्षेत्र, क्रोड एरिया कहा जाता है इस एरिया को। ऑप्शन नंबर कौन सा? ए। नेक्स्ट, नॉर्मन मेयर्स द्वारा अब तक विश्व में कितने जैव विविधता वाले हॉटस्पॉट पहचाने गए हैं? हॉटस्पॉट एरिया ऐसे क्षेत्र को घोषित किया जाता है ना जहाँ पर बहुत सारे जैव विविधता देखने को मिलते हैं और जैव विविधता जो है हमारे पर्यावरण के लिए अति आवश्यक होता है और अच्छा माना जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ये ये हो जाएगा थर्टी फोर। तो जैव विविधता हॉटस्पॉट वे क्षेत्र होते हैं जो कि जातीय समृद्धि के लिए बहुत उच्च स्तर, उच्च स्थानिकता और त्वरित आवास हानि द्वारा लक्षणित होते हैं। यह संकल्पना 1988 में नॉर्मन मेयर ने दी थी। वर्तमान में चौंतीस जैव विविधता हॉटस्पॉट संपूर्ण विश्व में अभी स्थित है और ये चौंतीस हॉटस्पॉट विश्व के दो प्रतिशत क्षेत्रफल के बराबर है। यानी कि ये जो चौंतीस हॉटस्पॉट हैं ये सिर्फ हमारे विश्व में जितने एरिया है उसका सिर्फ दो प्रतिशत है। भारत में अगर बात करें, पूछेगा जाएगा कि भारत में कितने हॉटस्पॉट हैं, विश्व में तो है चौंतीस, लेकिन भारत में है चार। वो कौन कौन से हैं? एक है हमारा पश्चिमी घाट, दूसरा है श्रीलंका इंडो बर्मा वाला एरिया, तीसरा है पूर्वी हिमालय और चौथा है सुंडा लैंड। ये चार आपके जैव विविधता वाले क्षेत्र हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है?
तो आंसर कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो ऑप्शन नंबर ए है यही सही से मैच, यानी कि पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस जैव विविधता के लिए संकट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, लाल सूची में किन के बारे में आंकड़े या सूचना होती है? रेड लिस्ट आती है, रेड लिस्ट में क्या होता है उसके बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है। आईयूसीएन के द्वारा ये लिस्ट जारी किया जाता है।
नहीं ट्रांसफर नहीं करा बीटी भी करा बीटी का जो टॉपअप लेना है ना ट्रांसफर टॉपअप लेना है तो अभी आपको देखा मैं क्लोज करके मैं ज़्यादा लोग निकालना भी तो फिर वही टॉपअप करवाना चाहिए टॉपअप तो हम लोग एक बार
तो यहाँ पर लाल सूची में किन के बारे में आंकड़े या सूचना होती है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, संकटापन्न जातियाँ होती हैं, इनके बारे में यहाँ पर सूचना देखने को मिलती है। ठीक है, और ये रेड लिस्ट जो है पुस्तक ऐसी जातियों की सारणी है जो कि लुप्त होने की कगार पर है या संकटापन्न है, उनके लिए होता है। रेड डाटा बुक या रेड लिस्ट को कब स्टार्ट किया गया था? 1963 में आईयूसीएन के द्वारा स्टार्ट किया गया था। आईयूसीएन का जो हेडक्वार्टर है ना ग्लैंड में है, जो कि स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विख्यात कस्तूरी मृग तथा हंगुल निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों में से कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये कहाँ पर मिलता है इसको बताना है। आंसर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जो है कहाँ स्थित है? जम्मू एंड कश्मीर में। यहाँ क्या मिलता है? कस्तूरी मृग देखने को मिलता है, हंगुल भी यहाँ देखने को मिलता है। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी कौन सा है?
भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका नदी की डॉल्फिन, ठीक है। यहाँ पर सरिता डॉल्फिन पवित्र गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों में पाई जाती है, ठीक है। भारत की राष्ट्रीय जलीय जंतु है ये। गंगा नदी में डॉल्फिन की उपस्थिति इसकी शुद्धता ताजगी की ओर संकेत करता है, यानी कि गंगा नदी का पानी यदि शुद्ध है तो वहाँ पर पाया जाएगा डॉल्फिन। नेक्स्ट है, जंतुओं और पादपों की विलुप्ति का निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे मुख्य कारण है?
दो लाख सात हजार
तो जंतुओं और पादपों की विलुप्ति का निम्नलिखित में से कौन सा एक महत्वपूर्ण कारण है? कारण यहाँ पर है आवास हानि और खंडन। जैसा हमने देखा प्रीवियस क्वेश्चन में सेम वैसा ही है। अगर इनकी आवास की हानि करेंगे, इनका खंडन करेंगे तो ये जाति जो है डेवलप नहीं कर पाएगी, ये ख़त्म होने की कगार पर आ जाएगी। सेम है जैसे हम लोग फॉरेस्ट को अगर हानि पहुंचाएंगे, फॉरेस्ट को नुकसान करेंगे, वहाँ पर आग लगेगी, पेड़ पौधे काटेंगे तो उनके आवास स्थल भी नष्ट होंगे, ख़राब होंगे, ठीक। नेक्स्ट है, एक विशिष्ट क्षेत्र में सीमित रहने वाली जाति जो कि अन्य नहीं, अन्यत्र नहीं पाई जाती उसे क्या कहा जाता है? यानी कि ऐसी जातियाँ जो कि सिर्फ और एक विशिष्ट क्षेत्र में हर जगह नहीं पाई जाती हैं उनको क्या कहा जाता है? तो उस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? उस क्षेत्र को कहा जाता है विशेष क्षेत्र, ठीक। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाह्य स्थानीय संरक्षण का एक उदाहरण कौन सा है? तो कौन सा है बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण?
नहीं ठीक है
तो आंसर क्या हो जाएगा इसका?
नहीं मिनिमम।
लेकिन जो बाकी जो जितना रेस्ट बचा था।
तो देखिए, बाह्य स्थानीय एक्स सीटू संरक्षण में जीवों को उनके प्राकृतिक आवास से बाहर मानव निर्मित मानव निर्मित आवास में रखा जाता है, इसलिए इसको बाह्य स्थानीय संरक्षण कहते हैं। इनके अनेक उदाहरण हैं, जैसे हो गया जंतु उद्यान हो गया, वनस्पतिक उद्यान हो गया, निम्न ताप परिरक्षण हो गया, प्रयोगशालाएं हो गया, जीन बैंक हो गया, जोन लाइब्रेरी हो गया, बीज बैंक हो गया, वीर्य बैंक हो गया या युग्मक बैंक, ये सभी क्या होते हैं, एक्स सीटू संरक्षण का उदाहरण होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसमें आएगा। बाकी तो इन सीटू है जो तीनों मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट है एक जाति जो कि निकट भविष्य में विलोपन के उच्च जोखिम की चरमता का सामना कर रही है, उसे क्या कहा जाता है?
इंटरेस्ट हाँ वही काम वो एक पर्टिकुलर इंटरेस्ट लगा के ही तो वही ईएमआई में कन्वर्ट करेगी है ना फ्री में फ्री में नहीं इंटरेस्ट लगा तीस परसेंट
तो आंसर क्या हो जाएगा, क्रांतिक संकटापन्न। तो एक जाति ऐसी है जो कि अपने निकट भविष्य में यानी कि आने वाले भविष्य में विलोपन के क्षेत्र में है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उसे क्या कहा जाएगा, उसको कहा जाएगा क्रांतिक संकटापन्न। ठीक, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, कौन सा संगठन जातियों की रेड सूची प्रकाशित करती है? तो मैंने आपको बताया था कि जो रेड लिस्ट होती है वो कौन जारी करता है, आई यू सी एन। इसका जो हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
खत्म भी हो जाएगी तो लिमिट तो
निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा एक्स सी टू पादप संरक्षण में प्रयुक्त नहीं होता है? ऐसा कौन सा एक्स सी टू है जो कि पादप संरक्षण में प्रयुक्त नहीं होता है इनमें से? तो मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया था, बीज बैंक हो गया, वीर्य बैंक हो गया, क्षेत्र जीन बैंक हो गया, स्थानांतरित जुताई हो गई, और क्या बताया था, और उद्यान, वनस्पतिक उद्यान बताया था, ठीक है, और निम्नता परीक्षण प्रयोगशालाएं, ये सभी एक सीटू संरक्षण के अंतर्गत आती है। लेकिन वनस्पति उद्यान जो है ना, ये नहीं आती है, ये इन सीटू के अंतर्गत आती है। चलिए, sorry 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 sorry, इसका आंसर जो होगा वो ये होगा, ठीक है, क्योंकि उद्यान तो एक्स सी टू के अंतर्गत आती है, वनस्पतिक उद्यान किस में आएंगे, एक्स सी टू के अंतर्गत आएंगे। अभी तो मैंने आपको बताया ही एग्जाम्पल में जंतु उद्यान हो गया, वनस्पतिक उद्यान, निम्नता परिरक्षण प्रयोगशालाएं, जीन बैंक, वीर्य बैंक, बीज बैंक, ये सभी एक्स सी टू में आएंगे, ठीक, ये नहीं आएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक जैव विविधता में किसकी जातियों की अधिकतम संख्या होती है?
मार्केट भी भेजा सब्जी खरीदने वास्ते एक चला एक महीने पास
तो आंसर इसका कौन सा हो जाएगा? आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कवक। तो वैश्विक जैव विविधता में किसकी जातियों की संख्या अधिकतम होती है? वो होती है कवक। नेक्स्ट, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षेत्र जैव विविधता का हॉटस्पॉट है? तो मैंने आपको बताया था कि भारत में चार हॉटस्पॉट एरिया हैं। पश्चिमी घाट का था एक, दूसरा कौन था? श्रीलंका इंडो बर्मा वाला एरिया था, तीसरा था पूर्वी हिमालय और चौथा था सुंडालैंड। तो यहाँ पर कौन सा हो गया? पश्चिमी घाट, ये एक क्षेत्र है जो हॉटस्पॉट का। नेक्स्ट है, पवित्र उपवन विशेषता किस संदर्भ में उपयोगी होते हैं? तो यहाँ पर पवित्र उपवन विशेषता किस संदर्भ में उपयोगी होता है? तो ये होता है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दुर्लभ तथा संकटापन्न जो प्रजाति होते हैं इनके संरक्षण के लिए पवित्र उपवन बनाए जाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैव विविधता के विषय में सही कथन को चुनिए। जैव विविधता के विषय में जो सही है उसको यहाँ पर आंसर करना है।
कौन सा सही है इनमें से? सी। देखिए, पश्चिमी घाटों पर बहुत कुछ इस तरह स्पीसीज संपन्नता और साथ ही साथ स्थानिकता पाई जाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षेत्र जैव विविधता का हॉटस्पॉट है? तो अभी आया था ये, कौन सा हो जाएगा? पश्चिमी घाट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि प्रकृति में सबसे अधिक संख्या में प्रजातियां किसकी पाई जाती है? तो ये भी देखिए क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ये 2011 में आया था, फिर इसके पहले हमने देखा तो कोई और ईयर में आया था, तभी हमने यहाँ पर देखा था। तो यहाँ पर क्या हमने डिस्कस किया था? कवकों की। नेक्स्ट है, भारतवर्ष में सबसे अधिक अनुवांशिक विविधता निम्नलिखित में से किस एक में होती है? तो अनुवांशिक विभिन्नता किसमें देखी जाती है? तो भारतवर्ष में सबसे अधिक अनुवांशिक विविधता निम्नलिखित में से किस एक में होती है? तो वो होती है आपकी ऑप्शन नंबर बी, चावल में। यहाँ से ए से डी तक के कुछ ऑप्शन आपको दी हुई है, दो रिक्त स्थान सहित हैं, तो आपको यहाँ पर इसको फुलफिल करना है। यानी कि इन एक और दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ पर कुछ रिक्त स्थान है, उनके साथ क्या आएगा, उनके साथ यहाँ पर जो ऑप्शन है वो आने वाले हैं, तो उसको यहाँ पर फिलअप करना है। तो पढ़िए सारा और बताइए क्या हो जाएगा। आगे दिख नहीं रहा होगा, हम लोग पहले आधा क्वेश्चन देख लीजिए, फिर हम लोग थोड़ा ऊपर कर लेंगे। अब ये देखिए, ये डी तक का ऑप्शन इधर है।
तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर जो हो जाएगा आपका हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का ए, यानी कि यहाँ पर देखिए फर्स्ट में भालू जो है शीत निष्क्रियता में चले जाते हैं ताकि सर्दियों में अत्यधिक ठंड से बचा जा सके। फिर यहाँ पर है व्यापक आधार युक्त शंकुरूपी आयु के पिरामिड क्या होते हैं, विस्तृत मानव समष्टि दर्शाते हैं। तो ये यहाँ पर फील होके सही हो रहा है, तो ये इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौगोलिक क्षेत्र की जैव विविधता दर्शाती है। तो भौगोलिक क्षेत्र की जो जैव विविधता होती है वो किस चीज़ को दर्शाती है? तो आंसर क्या हो जाएगा, भौगोलिक क्षेत्र की जो जैव विविधता होती है ये बताती है कि क्षेत्र में रहने वाले जीवों में कितनी विविधता पाई जा रही है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक बाह्य स्थान परिरक्षण का उदाहरण है? तो आंसर क्या हो जाएगा कि बाह्य स्थान परिरक्षण का उदाहरण क्या है। अब आप खुद इसका आंसर कर सकते हैं क्योंकि मैंने कई बार आपको बता दिया है कि बीज बैंक इसका बाह्य स्थान परिरक्षण है। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए चार कथन दिए जा रहे हैं, इनमें से दो सही कथन को यहाँ पर आंसर लगाना है, क्योंकि हमें अदर ऑप्शन तो दिखेगा नहीं, इसलिए आप चार ऑप्शन को पढ़िए, दो ऑप्शन आप चूज कीजिए, फिर हम लोग देखेंगे।
तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर? अब देखिए यहाँ पर है ऑप्शन, तो ए और बी जो है ये सही हो जाएगा, ये दोनों सेंटेंस जो है वो राइट सेंटेंस हो जाएंगे। देख लीजिए एक बार। नेक्स्ट है, भारतीय गैंडा प्राकृतिक रूप से किस भारतीय राज्य का निवासी है? तो यहाँ पर देखिए प्राकृतिक गैंडा, जो भारतीय गैंडा है प्राकृतिक रूप से किस भारतीय राज्य का निवासी माना जाता है? तो यह है असम का। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक राष्ट्रीय उपवन में बाघ एक निवासी नहीं है? कौन से स्थान में बाघ नहीं पाया जाता है? तो यहाँ पर देखिए कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एशियाटिक शेर पाए जाते हैं, यहाँ पर बाघ नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से किस एक में सर्वाधिक अनुवांशिक विविधता देखी जाती है या पाई जाती है?
तो यहाँ पर देखिए किसमें पाया जाता है, ये पाया जाता है आपके ऑप्शन नंबर सी यानी कि आम। आम में सबसे ज़्यादा अनुवांशिक विविधता देखी जाती है। चलिए नेक्स्ट है, निर्वाहशील यानी कि टिकाऊ विकास विषय पर विश्व सम्मेलन 2002 कहाँ पर हुआ था? यह विश्व सम्मेलन जो था 2002 का, ये कहाँ पर हुआ था? तो ये देखिए जैव विविधता का संरक्षण सभी राष्ट्रों का एक सम्मिलित उत्तरदायित्व तो होता है, लेकिन यहाँ पर जो जैव विविधता है ये रियो डी जेनेरियो का मैंने आपको बताया था कि 1992 का ब्राज़ील के रियो जेने रियो डी जेनेरियो में हुआ था, ठीक है। और नेक्स्ट जो यहाँ पर पूछा जा रहा है आपका 2002 वाला, तो ये कहाँ पर हुआ था? जोहान्सबर्ग में हुआ था, जो कहाँ स्थित है? दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दिए जा रही सारणी में चार क्षेत्र ए से डी दिया हुआ है, इनके भीतर मौजूद आवासों की संख्या कोष्ठकों के भीतर दी गई पाए जाने वाली दस स्पीसीज की संख्या जो कि हजारों की संख्या में है ये दी गई है। तो सारणी का अध्ययन कीजिए और उसके बाद पूछे जा रहे जो भी प्रश्न है उनका उत्तर करना है। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये क्वेश्चन स्किप कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर स्पीसीज आपको पूरा तो याद होगा नहीं और कितनी वो जनसंख्या है हज़ार में, तो ये क्वेश्चन आप स्किप कर दीजिए क्योंकि ये अभी आप याद कर भी नहीं सकते, टाइम कम है। नेक्स्ट है, जैव विविधता के तप्त स्थलों में कौन सा एक पहलू मौजूद होता नहीं पाया जाता है? यानी कि जो हॉटस्पॉट एरिया है उनमें से ऐसा कौन सा है जो कि उस स्थान पर नहीं पाया जाता है, यानी कि उस स्थान के अनुरूप वहाँ पर उसको जैव विविधता घोषित नहीं किया गया है। देखिए जैव विविधता या हॉटस्पॉट घोषित करने के कुछ पहलू होते हैं, ठीक है, और उन्हीं पहलू के आधार पर उसको जैव विविधता क्षेत्र जो है घोषित किया जाता है। तो इसमें से ऐसा कौन सा वो पहलू नहीं है?
आंसर क्या हो जाएगा इसका? ये हो जाएगा ए। तो वहाँ पर पहलू में देखा जाता है जाति संपन्नता, स्थानिकता, त्वरित जाति हानि, ये सब देखा जाता है, लेकिन निम्नतर अंतर्जातीय प्रतिस्पर्धा नहीं देखी जाती है। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से किस एक औषधीय पौधे की स्पीसीज संकटग्रस्त है? तो ऐसी कौन सी औषधि पौधा है? पोडोफिलम, ये अभी संकटग्रस्त है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक जोड़े में दोनों ही जीवधारी भारत में विदेशी गत स्पीसीज हैं? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका option number C, Lantana camara और जल कुमुदनी, ये क्या है? विदेशीगत स्पीसीज हैं ये। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस एक जोड़े में एक पर्यावास हैबिटेट जिसको बोला जाता है और उससे जुड़े विशिष्ट प्राणी को गलत तरीके से मिलाया गया है, यानी कौन से स्थान पर कौन सा चीज़ पाया जाता है उसको मैच करना है और जो रॉन्ग तरीके से मैच है उसको आंसर करना है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा, देखिए ये रॉन्ग तरीके से मैच है कौन सा? दाचीग्राम। दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ये है आपके जम्मू कश्मीर में, ठीक है। यहाँ पर हंगुल देखने को मिलता है, यहाँ पर हिम तेंदुआ नहीं पाया जाता है। कक्ष के रंग में जंगली कथा पाया जाता है। सुंदरबन बंगाल टाइगर के लिए फेमस है। पेरियार में जो है हाथी पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौगोलिक पृथक्करण का एक महत्वपूर्ण परिणाम यह है कि इसमें डैश, क्या हो जाएगा आंसर?
आंसर इसका हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर डी, जनन पृथक्करण के लिए नई जाति बनती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक स्वस्थानीय संरक्षण में सम्मिलित नहीं है। आप इसका क्वेश्चन आसानी से लगा सकते हैं आप। इन सीटू संरक्षण यहाँ पर देखिए बारे में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर क्या क्या आते हैं, राष्ट्रीय उद्यान आता है, अभ्यारण्य आता है, जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र आते हैं, पवित्र वन यहाँ पर देखने को मिलता है, वनस्पतिक वाटिका, और ये कहाँ पर रहेंगे, एक सीटू में आता है। ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस एक जोड़े में एक संकटग्रस्त प्राणी तथा एक राष्ट्रीय उपवन को सही से मिलाया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इसका होगा बी, एक सींग वाला गेंडा के लिए फेमस है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। चलिए और एक्स्ट्रा देख लीजिए यहाँ पर क्या पाया जाता है। कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है बाघ पाया जाता है, गिर राष्ट्रीय उद्यान में एशियाटिक शेर देखने को मिलता है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में स्वैम्प डियर देखने को मिलते हैं, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है जलीय पक्षियों हेतु प्रसिद्ध है और डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान यह है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से किसको जैव विविधता का हॉटस्पॉट माना जाता है? तो हमने इसको तीन चार बार देख ही लिया है, तो पश्चिमी घाट हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जोड़े में दोनों ही भारत में संकटग्रस्त जीव माने जाते हैं? आंसर इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बेंटिकिया निकोबारिका तथा लाल पांडा, ये दोनों ही भारत में संकटग्रस्त जीव माने जाते हैं। नेक्स्ट है, किस अक्षांश पर सूर्यताप से होने वाला ऊष्मा लाभ थलीय विकिरण द्वारा ऊष्मा हानि के लगभग बराबर होता है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? फोर्टी डिग्री उत्तर तथा दक्षिण। यहाँ पर ऐसा अक्षांश है जिस पर सूर्य से सूर्य ताप से होने वाला ऊष्मा लाभ थली विकिरण द्वारा ऊष्मा हानि के लाभ के बराबर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के जैव विविधता अधिनियम को संसद ने किस वर्ष में पारित किया था? तो यहाँ पर किस ईयर में पारित किया गया था? ये किया गया था 2002 में इसको पारित किया गया था, option number A. Next question है, यहाँ पर देखिए, किसी क्षेत्र में पादप विविधता के संरक्षण के लिए आपके विचार में सर्वाधिक प्रभावशील विधि क्या होगी? तो आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, जीवमंडल आरक्षित बहुउद्देशीय संरक्षित क्षेत्र हैं जिनको बनाने का जो उद्देश्य है वो है प्रतिनिधि परितंत्र में बहुत से प्राकृतिक बायोम और विशिष्ट जैविक समुदायों की जेनेटिक विविधता की सुरक्षा करना। और यह जो वन है समष्टि आदिवासियों की परंपरागत जीवन शैली और पालतू पादप और जंतु के जेनेटिक संसाधनों की सुरक्षा द्वारा किया जाता है। इसमें एक कोर क्षेत्र होता है जिसमें कि कोई भी मानवीय क्रियाएँ नहीं होती हैं और एक बफर क्षेत्र होता है। इस बफर क्षेत्र में सीमित मानव क्रिया होती है, मतलब कुछ यहाँ पर कुछ मानव क्रियाएँ हो सकती है लेकिन कुछ पर प्रतिबंध रहता है। और फिर एक होता है ट्रांजिशन क्षेत्र जिसमें स्थानीय लोगों की क्रियाएँ जैसे कि बसना, खेती करना, मनोरंजन आदि शामिल होते हैं। तो ये तीन एरियाज़ में इसको डिवाइड कर दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा option number A. Next question है, यहाँ पर देखिए, कशेरुकियों में किस समूह में संकटापन्न स्पीसीज की संख्या अधिकतम है? ऐसा कौन सा समूह है जिसमें संकटपन्न जो स्पीसीज हैं वो सबसे अधिकतम देखने को मिलती है?
तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा स्तनी, ठीक है, जितने भी मैमल्स हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा संकटापन्न प्राणी है जिसे विश्व की सबसे बढ़िया, सबसे हल्की, सबसे अधिक गर्म तथा सबसे ज़्यादा कीमती ऊन शहतूत प्राप्त होती है? तो यहाँ से करिए आंसर, शहतूत किससे प्राप्त होती है? तो ये देखिए जो चीरू होते हैं वो या फिर तिब्बती बारहसिंघा जो होती है, इनके मध्य आकार का रूमिनेंट के सदृश होता है, जो कि लगभग वन पॉइंट टू मीटर ऊंचाई में होता है। इसका आवरण धूसर से लाल भूरा तथा अंदर से श्वेत होता है। चीरू का ऊन जो होता है वो शहतूत कहलाता है। वह गर्म, मुलायम तथा महीन होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन्य जीवों की संख्या में निरंतर कमी होती जा रही है, इसका जो मुख्य कारण है, ये कारण क्या है, क्यों इनमें कमियां देखने को मिल रही है? तो वन्य जीवों की संख्या में निरंतर कमी आती होती जा रही है, इसका जो मुख्य कारण है, ये कारण इसका हो सकता है क्या कि आवासों का समाप्त होना, उनके आवास जो हैं वो क्षतिग्रस्त होते जा रहे हैं, जिनके कारण उनमें जो है कमियां देखने को मिल रही है। और एक होता है वेदर, वेदर भी उस पर डिपेंड करता है, जलवायु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑस्ट्रेलिया तथा दक्षिण अमेरिका में एंडेमिक जातियों के पाए जाने का जो कारण है वो क्या है? तो ऑस्ट्रेलियाई तथा दक्षिण अमेरिका में एंडेमिक जातियों के पाए जाने का जो कारण है वो क्या माना जाता है कि महाद्वीपीय पृथक्करण को माना जाता है, ऑप्शन नंबर बी।